श्रेश भारत शो में आप सभी का स्वागत है नमस्कार आपके साथ मैं हूं गुलविश इस शो में आप रोज देखेंगे देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरे तो श्रेश भारत प्लाटफॉर्म पर तेज रफ़तार से शुरू करते हैं श्रेश भारत शो उत्तर भारत में कॉंग्रेस का आखरी किला भी ढहता हुआ नजर आ रहा है कॉंग्रेस ने अच्छे नंबरों से हिमाचल में सरकार बनाई थी और उमीद की जा रही थी कि बीजेपी इस किले में सेंधमारी नहीं कर पाएगी लेकिन वो कहावत है कि किले के दर्वाजे अंदर से ही खुलते हैं कॉंग्रेस के किले को ढहाने के लिए दर्वाजे खोलने का काम किया है हिमाचल के पूर मुख्यमंत्री वीर भद्र के बेटे विक्रम अदित्या ने विक्रम रित्या ने सीम सुख्विंदर सुखु पर अपमान करने का आरोप लगाया है और विरोज जदाते हुए मंतरी पत्से इस्तीफा दे लिया देखें मैंने ये बात साफ कही है कि जो वास्तविक परिस्तितिया है उसके बारे मैं पार्टी हाई कमान को ब्रीफ किया है अब बाल इस इन पार्टी हाई कमान बार बार उस बात को मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ जैसा आने वाले समय में जो होगा वो बात in due discussions and deliberations पार्टी हाई कमान के साथ करीब भी जाएगी and I am sure that whatever decision will be taken it will be taken in the larger interest of the organization of the party and the people of the state विक्रे में दित्या की शिकायत है कि सुखुने अब मानित करते हैं विधायक भी सुखु से खुश नहीं है जिसके बज़ो से हिमाचल में cross voting की गई थी अब गेंद आला कमान के पाले में है cross voting करने वाले एक विधायक राजेंद्र राणा ने Congress High Command से सुखु को मंत्रीपत से हटाने की मांग की है राणा ने कहाए कि अगर ऐसा होता है तो वे वापस आ सकते हैं इस वीच विधान्सवा स्पीकर ने भाजपा के 15 विधायकों को सदन से निश्कासत कर दिया इन विधायकों में नेता प्रतिपक्ष जेराम ठाकुर भी शामिल है जेराम ठाकुर ने बुधवार सुभाग गवर्नर से मुलाकात की और फ्लोर टेस्ट की मांग की ठाकुर फ्लोर टेस्ट की मांग इस वजह से कर रहे हैं कि राजसभा चुनाव में कॉंग्रेस के चै और तीन निर्दली विधायकों ने भाजपा प्रतियाशी के फेवर में वोट दिया था जिसके बाद सुखु सरकार की साख पर सवाल खड़े हो गए थे हिमाचल में 68 सीटे हैं और बहुमत 35 सीटों पर है अगर ये सभी पाला बदलते हैं तो सुखु सरकार के पास 34 सीटे बजेंगी जो बहुमत से एक कम है अगर सुखु कुरसी छोड़ते हैं तो डिप्टी सीएम मुकेश अक्मी होतरी और पी डबलुडी मंत्री विक्राम दित्या सीएम पर की रेस में सबसे आगे हैं हाला कि सुखु दावा कर रहे हैं कि उनकी सरकार पूरे 5 साल पूरे करेगी ना तो मैंने से किसी ने स्तीफा मांगा ना ही मैंने कोई पेशकस की पहली बात तो यह है कि मुझे जैराम ठाकुर जी जब सदन में बोल रहे थे तो मुझे किसी ने आकर बताया मैं तो देखा भी नहीं हम अपना भहमत भी साबित करेंगे और निश्चित तोर पर कह सकता हूँ मैं संघर्श की राजनिती से निकला हूँ और आम परिवार से उठकर हमने राजनिती की है यह जीत हमारी होगी हमाचर की जनता की जीत होगी और मैं यह भी दावा कह सकता हूँ कि भारते जनता पार्टी तरफ क्यों रही है अभी हमारा बजट पास होना उसमें बोटिंग करवाईए और जो उनके साथ गये वो भी कुछ हमारे संपर्क में है किसकी पक्ष में बोटिंग करते यह तो अभी आपको सामने नजर आएगा पर निश्चित तोर पर मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आज जो बजट है उसमें कॉंग्रेस पार्टी की जीत होगी और जो राजनितिक दवाब लोग बनाते हैं उन शड़िंतों का भी हमाने वाले समय में परदाफाश करेंगे हम लोग कॉंग्रेस पार्टी को मजबूती से मजबूत कर रहे हैं और निश्ची तोर पर पांच साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार चलेगी इसमें कोई दोराए नहीं गुजरात एटीएस नेवी और सेंट्रिल एजनसी ने जॉइंट आपरेशन में अरब सागर में भारतिय सीमा से 3300 किलो ड्रग जब की है इसकी अंतिराश्टे बजार में कीमत 2000 करोर रुपे से ज़ादा बताय जा रही है इस रेट में जॉइन टीम ने ड्रग तसकरी करने वाले पांच विदेशी ड्रग तसकरों को भी गिरफतार किया है ड्रग तसकरों की नागरिक्ता का पता लगाया जा रहा है वैसे अनुमान है कि ये इरान या पाकिस्तानी नागरिक हो सकते हैं कुछ दिन पहले गिर सोमनात पुलिस ने वेरावल शहर के घाट पर भेकर आई 350 करोर रुपे की नशीली दवाएं बरामत की थी इसके बाद सही मामले की तफ्तीष डिल्ली नाकोटिक्स कंट्रोल ब्योरो और गुजरात एटियास दूसरी के इंद्रिय एजिंसिया कर रही थी उन्होंने ड्रग तसकरों को पकड़ने के लिए अभियान भी चला रखा था समुद्रे सीवा में पकड़ी गई ड्रग की ये सबसे बड़ी खेब बताई जा रही है जब इस ड्रग को पकड़ा गया तब ड्रग तसकर इरान की एक नाव पर सवार थे वो मंगलवार देराथ नाव को कोरबंदर समुद्र तट पर लाए थे पाच दिन पहले ही गिर के विरावल बंदरगां से 350 करोड की हिरोईन मचली पकड़ने वाली नाव से बरामत की गई थी इस रेड में 9 लोगों को गिरफतार किया गया था फिलहाल ATS, गिर सोमनात, SOG, ICB, FSL और मरीन पुलिस मामले की जाच कर रही है ड्रग सीज मामले में एजनसियों को पता था कि मचली पकड़ने वाली एक नाव का इस्तमाल ड्रग तसकरी में किया जा रहा है एजनसिया एक नाव पर पहले से ही निगरानी रख रही थी मंगलवार रात कुछ लोग इस नाव में पहुँचे और उससे कुछ ड्रग निकाल कर अपने वहानों में रखने लगे जब ये लोग ड्रग लेकर वहां से निकल गए तो एजनसियों ने घाट से करीब दो किलोमेटर की दूरी पर इन तसकरों को पकड़ लिया जैसा कि हमारा इंटल था इंटल के वेस्ट पे लोग पहले भी इस धंदे में लगे हुए लोग हैं तो बाकी अब इंवेस्टिकेशन के बाद बता चाहिए market cost we refrain from saying लेकिन फिर भी यह depend करता है market cost तो कुछ भी एक fixed value नहीं होती है यह quality, quantity, region, demand supply इन सब चीजों पर निर्वर करती है अलग-अलग होती है पर मैं फिर भी internationally अगर मैं बात करूं तो high quality चरस 5-7 लाख रुपए कीमत होनी चाहिए कम सकम पर केजी की और meth और जो suspect heroine है यह एक से पांच करोड की कीमत हम लोगा आखते है सरकारी और private hospital में इलाज की अलग-अलग कीमत पर सुप्रीम कोट ने अपनी नाराज की जाहिर कर दी है सुप्रीम कोट एक मामले की सुनवाई कर रहे थे तब सुप्रीम कोट के सामने आया कि सरकारी अस्पताल में मोतिया बिनके एक हांग के आपरेशन के लिए 10,000 रुपए का खर्चा आता है ये कानून केंद्रे सरकार का क्लिनिकल स्थापना नियम है इसके तहत राज्यों के साथ बातचीत करके मेट्रो शहरों, छोटी शहरों और कजबों में इलाज और बिमारीों के इलाज के लिए एक मानकदर तैकी जानी थी केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोट को बताया कि उन्होंने इस बारे में राज्यो को कई बार चिठी लिखी है लेकिन किसी भी राज्यो से कोई जवाब आया ही नहीं इसपी सुप्रीम कोट ने काये कि देश के लोगों को स्वास्त सेवा उपलब्द कराना उनके मौलिक अधिकारों में आता है केंद्रिस सरकार इस आधार पर अपनी जिम्यदारी से बच नहीं सकती है अधारत ने केंद्रिस स्वास्ता सचिप को निर्देश दिये कि वो एक महीने के अंदर इलाज के दाम तै करने के लिए राज्यों के अधिकारियों संग बैठक बुलाएं सुप्रीम कोट ने साफ साफ काए कि अगर केंद्रिस सरकार इस मामले का हल खोजने में नाकामयाब रहती है तो कोट याचिका करता की सी जी एचेस से तै किये गए दामों को लागू करने की याचिका पर विचार करेंगे गारतलभै की सुप्रीम कोट में एक एंजियो वयो व्रिद्ध मंच फॉर ट्रांस्पिरिंसी इन पब्लिक लाइफ ने वकील दानिश जुबैर खान ने यह प अधारित करते नियमों के तहट सभी स्पतालों और चिकित्सा संस्थानों को अपना रिजिस्ट्रेशन बनाए रखने के लिए वहां दी जा रही सर्विसिस के लिए फीस और मरीजों के लाग के लिए उपलब सुविधाओं को प्रमुक स्थान पर स्थानिय भाशा के साथ अंग्रेजी भाशा में जानकारी देनी होगी याचिकर करता ने जस्टिस बी आर गवई और संदीप महता के पीट को बताया कि केंद्रे सरकार के दौरान मरीजों के इलाज के लिए इलाज के दाम तैय करने में तेजी दिखाई थी और अगर राज्य इलाज की दरों की सीम तैय करने में सहयोग नहीं करते तो केंद्रे सरकार केंद्रे कानून के तहट अपनी शक्तियों का इस्तमाल करके विभिन प्रक्रियाओं के लिए शुल्क एक तरफा अधिसूचित कर सकती है करनाटक में एक नया विवाद उत्पन हो गया है यहाँ पर बीजेपी नेमंगल अलवार देरात कॉंग्रेस के नव निर्वाचित राज सभा सांसक नसीर हुसें के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्श कराई है शिकायत में कहा गया है कि राज सभा चुनाब जीतने के बाद नसीर के समर्थों को ने जीत का जश्र बनाते हुए विधान सभा परिसर में पुलिस टेशन में इस मामले की शिकायत दर्श कराती है इसमें कहा गया है कि विधान सौध में 27 वर्वरी को हुए राजसभा चुनाफ के बाद नसीर हुसें और उनकी कई समर्थक शाम को काउंटिंग शेत्र के पास इकट्टा हुए थे शाम करीब 7 बजे जब परिणामो की घोशना हुई तो नसीर के समर्थक जोश में आगए शिकायत में आगे कहा गया कि इसके बाद कॉंग्रेस नेता के कहने पर नसीर हुसें के समर्थकों ने अचानक अपने नेता की जह जैकार करते हुए जोड़ जोड़ से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए ऐसा लग रहा था जैसे नसीर हुसें के ये समर्थक नसीर हुसें के डाजसभा के लिए चुने जाने पर पाकिस्तान की तारीफ कर रहे हुँ शिकायत में ये भी लिखा गया है कि ऐसा नारा राष्ट्रे सम्मान का खुला अपमान है और भारत की अखंडता और संप्रभुता के खिलाफ अपराथ है ये बयान आईपसी की धारा 505 के तहट सारवजनिक शरारत के लिए अनुकूल है क्योंकि इसका उदेश्य डर पैदा करना और सरकार के खिलाफ नफरत भड़काना है इस मामले में आरोप साबित होते हैं तो अधिक्तम 3 साल की सजा का प्राबधान है इस वीश नसीर हुसेन ने अपनी सफाई में काए कि उनके समर्थोकों ने नसीर हुसेन जिन्दाबाद का नारा लगाया था ना कि वो नारा जिसका विडोप मीडिया का एक वर्ग कर रहा है नसीर ने कहा कि मामले की जाच होने दीजिए आज की समय में तकनीक काफी उननत है ये एक साज़िश भी हो सकती है प्रधान मंत्री नरेंग्र मोदी ने लोकसवा चुनाफ से पहले दक्षन भारत में अपना प्रभाव जमाने के लिए एक के बाद एक विकास की कई परियोजनाव को घाटन और शिलानयास किया इन में देश का पहला हाइजरोजिन हप पोट और इंलन्द वाटर वे वेसल शामयल है इस वेसल को ग्रीन नौका इनिशियेटिफ के तहत बनाया गया है इसके लावा पियम मोदी ने वियो चिदमनार बंदरग्रा पर आउटर हारबर कंटेनर टर्मिनल की आधार शिला रखी पियम मोदी ने तमिलनाडू दौरे के दौरान 10 राजय और केंद्री शासर प्रदेशों में 75 लाइट हाउस में परियाटक सुधाय भी राष्ट्र को समर्पित करी इसके अलावा 1477 करोड की लागत से कन्या कुमारी, नागर कोईल और तिरनुवेली से चिन्नई तक के रेल प्रोजेक्स और 4586 करोड की चार सड़क परियोजनाव का भी लोकार पन किया पियम मोदी 27 परवरी को तमिलनाडू के तिरुपूर के पलदम पहुंचे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने थुतुकुडी में हरित नौका पहल के तहट भारत के पहले स्वदेशी हरित हाइडरोजन इंधन सेल अंतर देशिये जलमार्ग जहास को हरी जंडी लिखाई इसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि आज तमिलनाडू थुतुकुडी में प्रगती का नया अध्याय लिख रहा है ये परियोजनाए विक्सित भारत के रोड मैप का एक एहम हिस्सा हैं इन परियोजनाओं में एक भारत, श्रेश्ट भारत की भावना भी देखने को मिलेगी प्येम मोदी ने कहा मुझे तमिलनाडू और देश की जनता को एक सत्ते बताना जरूरी है सत्ते कड़वा होता है मैं सीधा रोप UPS सरकार पर लगाना चाहता हूँ कि ये परियोजनाए जो मैं आज लेकर आया हूँ वे दशकों से यहां के लोगों की मांगे थी आज वो यहां सत्ता में बैटे हैं वे लोग तब दिल्ली में बैठे थे सरकार और ये विभाग चलाते थे लेकिन उन्हें अपने विकास की फिकर नहीं थी उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि आज भारत की पहली हाइडरोजन इंदन फेरी को लॉंच किया गया है ये फेरी जल्द ही काशी में गंगा नदी में चलेगी ये एक तरहां से तमिलनाडू के लोगों का काशी के लोगों को बहुत बड़ा उपहर है दे श्रेष्ट भारत शो में ये थी आज की सभी बड़ी खबरे ऐसी ये खबरों के साथ कल फिर से हाजर होंगे मुझे दीजे इजाज़त और आप हमें सब्सक्राइब करना मत भुलिए श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत